नमस्कार दोस्तों, अगर आप अपने pet ki charbi के साथ साथ में अपना immune system भी बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा दोस्तों। पहले हम आपको बता दें कि शरीर का immune system जो है कम क्यों होता है। दोस्तों, शरीर में बहुत अधिक चर्बी जमा होने के कारण हमारा immune system कमज़ोर पड़ जाता है। आज हम आपको कुछ पॉइंट बताएंगे जिसके कारण आप अपना immune system जो है दोस्तों बढ़ा सकते हैं, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। आपको जो है फास्ट फूड यानी कि जंक फूड हो गया, अधिक शराब का सेवन, अगर आप बहुत अधिक चीनी का सेवन करते हैं तो आपका Immunity बहुत कम हो जाता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप किन चीज़ों का सेवन करें जिससे आपकी Immunity बढ़ेगी। खाने में दोस्तों आप गाजर हो गया, पालक, पत्ता गोभी, दूध, अंडा, चुकंदर और साथ में बादाम का भी सेवन कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आप हरी सब्जियों का सेवन जरूर करें, Immunity system इससे आपका बहुत बढ़ेगा। आज हम आपको दोस्तों तीन ऐसे एक्सरसाइज बताएंगे जिससे आप अपना immune system बढ़ा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम इन तीनों एक्सरसाइज को करना शुरू करते हैं। दोस्तों, हम आपको पहले बता दें जो हम पहला एक्सरसाइज करने चल रहे हैं जिससे आपका immune system बढ़ेगा। इस एक्सरसाइज का नाम है वृक्षासन, यानी कि आपको दोस्तों वृक्ष की तरह खड़ा होना है। जैसे आपने देखा होगा पेड़ एकदम सीधे खड़े होते हैं, उसी तरह आपको खड़ा होना है। लेकिन आपको इसमें एक बात ध्यान देना है, देखिए आपको कैसे करना है हम आपको बता देते हैं। पहले आप जो है एक सीधे पोजीशन में खड़े हो जाइए। आपको एक स्ट्रेट पोजीशन में इस तरह खड़ा होना, जैसे ये हमारे साथ खड़े हुए हैं। खड़े होने के बाद अब आप जो है पहले हाथ को बहुत ही आराम से जो है ऊपर की तरफ ले जाइएगा, इस तरह आपको ले जाना है। फिर इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपको जो है दूसरा हाथ यहाँ पे आप ऐसे ले जाइएगा। अब देखिएगा इस तरह आपको जो है इस पोजीशन में खड़े हो जाना है। फिर इसके बाद आपको जो है ये जो हमारा पहला पैर है इसको आप ऊपर की तरफ उठाइए। ऊपर की तरफ उठाने के बाद यहाँ पे घुटने पे आपको ऐसे रखना होगा, यहाँ पे ऐसे कर दीजिए, हाँ ऊपर करिए, हाँ इस तरह आपको जो है थर्टी सेकेंड हो गया, ट्वेंटी सेकेंड, जितना आपसे हो सके आप उतना देर खड़े रहिएगा। इससे आपका immune system दोस्तों बढ़ेगा। यानी कि आप सीधे खड़े होइए, देखिए ये थोड़ा सा कम कर पा रहे हैं, हाँ सीधे आपको इस पोजीशन में ऐसे खड़े होना है। देखिए हम आपको करके दिखा देते हैं, इस तरह आप खड़े रहिएगा, इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता क्षमता दोस्तों बढ़ेगी। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं अब आपको दूसरी एक्सरसाइज कैसे करना है। और दोस्तों जो हम दूसरी एक्सरसाइज करने चल रहे हैं, इस एक्सरसाइज का नाम है भुजंगासन। देखिए आपको इसमें एक मैट की जरूरत पड़ेगी। आप यहाँ पे ऐसे मैट ले लेंगे। मैट लेने के बाद आपको यहाँ पे जो है पेट के बल लेट जाना होगा। चलिए आप यहाँ पे लेट के दिखाइए। देखिए इस तरह आपको पेट के बल लेटना होगा, बहुत स्ट्रेट, ये आप जो है पूरा स्ट्रेट पोजीशन पे आप इस तरह लेट जाइएगा। फिर इसके बाद दोस्तों आपको जो है अपना हाथ आगे की तरफ करना होगा, दोनों हाथ आगे की तरफ करिए यहाँ पे इस पोर्शन पे। फिर इसके बाद आप धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठेंगे, ये हमारा सर ऊपर की तरफ जाएगा और हाथों को भी आप स्ट्रेट पोजीशन में ले जाइएगा। हाँ इस तरह आप जो है थोड़ा सा हाथ और अंदर की तरफ कर लीजिए।
इस तरह आप जो है इस पोजीशन पे आप जो है थर्टी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड, तीन सेट में आप करिएगा तो इससे बहुत ही आपको लाभ मिलेगा। इसके साथ साथ में आपके अगर pet ki charbi बहुत ज़्यादा है तो वो भी कम हो जाएगा। दोस्तों इस तीसरी एक्सरसाइज का नाम है त्रिकोण आसन, यानी कि आपको इसमें त्रिभुज शेप में आपको खड़ा होना है। देखिए कैसे करना है हम आपको बताते हैं। यहाँ पे आप जो है पहले स्ट्रेट पोजीशन में खड़े हो जाइएगा, सीधे आप कैमरे की तरफ खड़े हुए सामने देखिए, हाँ इस तरह आपको खड़ा होना है। फिर आपको जो है दोनों पैरों को थोड़ा सा डिस्टेंस बनाते हुए आगे की तरफ बढ़ा दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा इस तरह आपको करना होगा। फिर इसके बाद बहुत ही आराम से, कोई जल्दबाजी मत करिएगा दोस्तों। अब आपको करना क्या है, ये वाला हाथ हमारा ऊपर की तरफ जाएगा और ऊपर जाइए, ये ऊपर ले जाना होगा। फिर आप ऐसे झुकते हुए नीचे की तरफ आइए, देखिए बहुत ही आराम से आइए और आगे की तरफ आइए। हाँ ये वाला हाथ आपका वहाँ पे नीचे के साइड में हो करना है। और आप जो है ये आसमान की तरफ देखिएगा दोस्तों, ऊपर की तरफ देखिए और इस पोजीशन पे आप जो है ट्वेंटी सेकेंड, थर्टी सेकेंड जितना आपसे हो सके स्टार्टिंग में आप उतना ही करिएगा। अब देखिएगा यही पोजीशन आपको जो है दूसरी तरफ भी करना होगा। यहाँ पे ऐसे करिए, सीधे हो जाइए, फिर आप यहाँ पे आ जाइएगा, फिर ऊपर की तरफ देखिएगा, आसमान की तरफ आपको देखना होगा। अगर दोस्तों आप इन तीनों एक्सरसाइज को जो है प्रतिदिन करते हैं तो आपका immune system बढ़ेगा। दोस्तों ये अगर आपको जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और आपका कोई भी सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है तो आप वहां पर जाकर हमें फॉलो भी कर सकते हैं।